हेलो बच्चों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Kanhaiya classes पर। जी हाँ, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप गद्यांश को पढ़कर उससे संबंधित प्रश्नों के उत्तर कैसे लिखेंगे। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले क्या करते हैं, गद्यांश को ध्यान से पढ़ते हैं। तो गद्यांश में लिखा है, जन का प्रवाह अनंत होता है, सहस्त्रों वर्षों से भूमि के साथ राष्ट्रीय जन ने तादात्म्य प्राप्त किया है। जब तक सूर्य की रश्मियाँ नित्य प्रातःकाल भुवन को अमृत से भर देती है, तब तक राष्ट्रीय जन का जीवन भी अमर है। इतिहास के अनेक उतार चढ़ाव पार करने के बाद भी राष्ट्र निवासी जन नई उठती लहरों से आगे बढ़ने के लिए अजर अमर है। जन का संततवाही जीवन नदी के प्रवाह की तरह है, जिसमें कर्म और श्रम के द्वारा उत्थान के अनेक घाटों का निर्माण करना होता है। तो ये है गद्यांश। अब हम इससे संबंधित प्रश्नों के उत्तर लिखना बताएंगे कि आप गद्यांश से कैसे लिखेंगे। तो पहला प्रश्न है, उपर्युक्त गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखिए। तो ये पाठ का नाम है राष्ट्र का स्वरूप, यानी कि जो गद्यांश है राष्ट्र के स्वरूप नामक पाठ से लिया गया है। जो गद्यांश है वो राष्ट्र का स्वरूप नामक पाठ से लिया गया है। फिर लिखना है आपको लेखक का नाम। तो लेखक का नाम है वासुदेव शरण अग्रवाल, यानी कि ये गद्यांश राष्ट्र का स्वरूप नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखक हैं वासुदेव शरण अग्रवाल। तो पहले प्रश्न में सिर्फ आपको पाठ का नाम और लेखक का नाम ही लिखना था। प्रश्न दो, जन का प्रवाह किस तरह होता है? तो गद्यांश में देखिए इसका आंसर कहाँ पर है, तो यहाँ पर लिखा है जन का प्रवाह अनंत होता है। तो आप लिखेंगे उत्तर, जन का प्रवाह अनंत होता है। फिर तीसरा प्रश्न है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। अब ध्यान से गद्यांश में देखिए तो जन का प्रवाह से लेकर अमर है यहाँ तक रेखांकित अंश है। अब हम आपको बताएंगे कि आप इसकी व्याख्या कैसे लिखेंगे।
तो इसको पढ़ते हैं, लिखा है, जन का प्रवाह अनंत होता है, सहस्त्रों वर्षों से भूमि के साथ राष्ट्रीय जन ने तादात्म्य प्राप्त किया है। जब तक सूर्य की रश्मियाँ नित्य प्रातःकाल भुवन को अमृत से भर देती हैं, तब तक राष्ट्रीय जन का जीवन भी अमर है। यानी कि इसकी व्याख्या है तो लिखेंगे, जन का प्रवाह अनंत होता है, सैकड़ों वर्षों से लोगों का पृथ्वी के साथ गहरा संबंध है, अर्थात जब तक सूर्य की किरणें पृथ्वी पर पड़ती रहेंगी तब तक लोगों की जीवन ऐसे ही अमर रहेंगे। यानी कि कहने का मतलब है, जब तक सूर्य की किरणें पृथ्वी पर पड़ती रहेंगी तब तक लोगों का जीवन ऐसे ही अमर रहेगा। आपको जो रेखांकित अंश दिया होता है उसकी व्याख्या जो है आपको अपने शब्दों में लिखना होता है। तो हमने आपको बताया कि आप जो रेखांकित अंश दिया है उसकी व्याख्या आप कैसे लिखेंगे, हमने आपको बताया है। अब हम आपको लिखकर बताते हैं कि आप कैसे लिखेंगे। तो लिखेंगे, जन का प्रवाह अनंत होता है, सैकड़ों वर्षों से लोगों का पृथ्वी के साथ गहरा संबंध है, अर्थात जब तक सूर्य की किरणें पृथ्वी पर पड़ती रहेंगी तब तक लोगों की जीवन ऐसे ही अमर रहेगा। यानी कि जब तक सूर्य की किरणें पृथ्वी पर पड़ती रहेंगी तब तक लोगों का जीवन ऐसे ही अमर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चार है, सूर्य की रश्मियों का क्या प्रभाव पड़ता है? तो अब देखिए इसका आंसर गद्यांश में कहाँ से लिखते हैं। तो ध्यान से यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा है, जब तक सूर्य की रश्मियाँ नित्य प्रातःकाल भुवन को अमृत से भर देती हैं तब तक राष्ट्रीय जन का जीवन भी अमर है। तो आपको लिखना है, सूर्य की रश्मियों का प्रभाव यह है कि इससे राष्ट्रीय जन का, का जीवन अमर है। यानी कि सूर्य की रश्मियों का प्रभाव यह है कि इससे राष्ट्रीय जन का जीवन अमर है। यानी कि हमने आपको बताया है कि जब तक सूर्य की किरणें पृथ्वी पर पड़ती रहेंगी तब तक लोगों का जीवन ऐसे ही अमर रहेगा। तो जो ये प्रश्न है कि सूर्य की रश्मियों का क्या प्रभाव पड़ता है, तो आपको इसका आंसर ज़्यादा बड़ा नहीं लिखना है, सिर्फ आपको एक ही लाइन में लिखना है। तो आप लिखेंगे, सूर्य की रश्मियों का प्रभाव यह है कि इससे राष्ट्रीय जन का जीवन अमर है।
तो उत्तर है, सूर्य की रश्मियों का प्रभाव यह है कि इससे राष्ट्रीय जन का जीवन अमर है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, घाटों का निर्माण का आशय क्या होता है? तो ध्यान से गद्यांश में देखिए इसका आंसर कहाँ से है। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा घाटों का निर्माण। तो आपको लिखना कहाँ से है, जिसमें कर्म और श्रम के द्वारा उत्थान के अनेक घाटों का निर्माण करना होता है। आपको इतना ही आंसर लिखना है। क्या लिखेंगे? जिसमें कर्म और श्रम के द्वारा उत्थान के अनेक घाटों का निर्माण करना होता है। चाहे आप यहाँ से इसको यहाँ तक लिख सकते हैं, नहीं तो इसको आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं। तो आप लिखेंगे, व्यक्ति अपने कर्मों और श्रम के द्वारा पद चिन्ह छोड़ जाता है। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर लिखेंगे, व्यक्ति अपने कर्मों और श्रम के द्वारा पद चिन्ह छोड़ जाता है। तो बच्चों, इस वीडियो में हमने आपको बताया कि आप गद्यांश को पढ़कर उससे संबंधित प्रश्नों के उत्तर आप गद्यांश से कैसे लिखेंगे, इस वीडियो में हमने आपको समझाया है। आशा करता हूं कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।